चार प्रकार के लोग दुनिया में होते हैं। एक वे जो हैं तो भिखारी, लेकिन दिमाग में चक्रवर्ती पना भरा है। ये भी मेरा, दुकान भी मेरी, मकान भी मेरा, स्त्री भी मेरी, पुत्र भी मेरे। छियानवे हजार तो चक्रवर्ती की होती है, उसकी एक सौ छियानवे हजार है दिमाग में, और है भिखारी। उसके पास रहने को मकान नहीं, खाने को भोजन नहीं, पहनने को वस्त्र नहीं, भीख मांग रहा है। महाराज जी वो आकिंचन्य स्वरूप है? वो आकिंचन्य स्वरूप नहीं है, क्योंकि जहां जहां वस्तु है वहां वहां परिग्रह नियम से है, लेकिन जहां जहां परिग्रह है वहां वस्तु हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। इसलिए तत्वार्थ सूत्र में सूत्र आया मूर्छा परिग्रहा। जिसके पास संपत्ति है वो तो परिग्रही है ही, लेकिन जिसके पास संपत्ति नहीं है लेकिन उसके प्रति बहुत तीव्र मूर्छा है, पागलपन है कि मैं ये भी बन जाऊं, मुझे ये भी मिल जाए, शेख चिल्ली जैसा, वो भी शुद्ध परिग्रही है। एक स्वयंभू रमण नाम का समुद्र है, आपने नाम सुना होगा। ये छोटे मोटे समुद्र है इतना नहीं, उस समुद्र में एक मच्छ रहता है, उसका नाम है राघव मच्छ, महामच्छ <coughs> जिसको बोलते हैं। वो मच्छ इतना बड़ा है, मैं आपसे बोलूंगा तो आप बोलोगे महाराज जी हम मान नहीं सकते। जितना बड़ा भारत देश है पूरा, उतना केवल वो मच्छ है। महाराज जी जब वो मच्छ उस समुद्र में रहता है तो भारत बराबर अगर वो मच्छ है तो वो समुद्र कितना बड़ा होगा। वो समुद्र जिसको आप विश्व कहते हैं इससे भी बड़ा है, इतना बड़ा वो समुद्र है। तो महाराज जी होगा कहां? जिसको आप वर्ल्ड बोलते ना, विश्व बोलते, जैनिज्म उसको सुई की नोक बराबर बोलता है। ऐसे कई असंख्यात विश्व जैसा स्थान और है इसी मध्यलोक में। दीप समुद्र, दीप समुद्र, दीप समुद्र, चूड़ी के ऊपर चूड़ी के ऊपर चूड़ी, एक एक गोल गोल करके ऐसे। तो जो अंतिम समुद्र है उसका नाम है स्वयंभू रमण समुद्र। उसमें वो मच्छ रहता है, उसके कान में एक तंदुल नाम का मच्छ रहता है। वो मच्छ इतना बड़ा है भारत बराबर, उसका मुंह मध्य प्रदेश से भी ज्यादा बराबर होगा। तो जब वो सोता है तो वो मुख को खोलकर सोता है। तो जो कान में मच्छ है, मैं उसकी बात बता रहा हूं, जो है तो गरीब लेकिन मूर्छा उसके पास बेहिसाब है। तो वो मच्छ कान में चावल के दाने बराबर है, सामर्थ्य कुछ भी नहीं, उतनी बड़ी मछली को वो खा नहीं सकता। वज्र विषभ नाराज उसके पास सहनन है, और वो मच्छ कान में बैठा बैठा खा कुछ नहीं सकता, केवल उस मन राघव मच्छ के कान में जो मल है उसको खाता है बस, औकात कुछ नहीं है, भिखारी की बात कर रहा हूं। लेकिन उसके अंदर इतनी मूर्छा है, जब वो बड़ा वाला मच्छ मुंह खोलता है तो उसके मुंह में बहुत बड़ी बड़ी मछलियां उसके मुंह में प्रवेश करती हैं, और खुला मुंह है तो निकलती रहती हैं, जाती रहती हैं, निकलती रहती हैं। तो वो क्या सोचता है, कैसा मूर्ख है, मैं होता एक को नहीं छोड़ता।
औकात कितनी है? भीख मांग रहा है भिखारी, लेकिन क्या सोच रहा है? चक्रवर्ती बनना है, भाव ये है, मुझे चक्रवर्ती बनना। यही कंडीशन उस मच्छ की है। कान में बैठा है लेकिन सोच रहा है मैं एक को नहीं छोड़ता, ये कैसा मूर्ख है, इतनी सारी मछलियां इसके मुख में घुस रही हैं और बाहर निकल रही हैं, लेकिन मैं होता तो मुंह बंद कर लेता, सब अंदर चली जाती। औकात बिल्कुल नहीं है, लेकिन मूर्छा इतनी है, इसको बोलते हैं मूर्छा परिग्रह। एक भिखारी के पास बिल्कुल संपत्ति नहीं है, लेकिन उसके दिमाग में मूर्छा भरी है, मैं सारी संपत्ति का मालिक मैं ही हूं, ऐसा उसका भाव है। पूरी दुनिया की संपत्ति <coughs> मुझे मिल जाए, उसका ऐसा भाव है। सातवें नरक जाता है वो तंदुलमक्ष। आप लोग सुन रहे हैं? आप ये मत समझना कि मेरे पास संपत्ति ना के बराबर है, छोटा सा मकान है, छोटी सी दुकान है, एक कानी पत्नी है, बस ये मत समझना कि मेरे पास संपत्ति नहीं है। ये भी हो सकता है कि आपके पास मूर्छा चक्रवर्ती से ज्यादा हो, सातवें नरक जाता है वो इतनी छोटे चावल के दाने बराबर मच्छ, क्यों?